तो New Zealand दौरा एक तरह से देखा जाए ख़त्म हो चुका है, टीम इंडिया के लिए ख़त्म हो गया, हमारे लिए ख़त्म हो गया है। हालांकि आधिकारिक तौर पर आज जो है क्राइस्टचर्च टेस्ट मैच का चौथा दिन होता और मैं आप लोगों से चौथे दिन के बारे में बात करता, लेकिन हर किसी को पता है कि भाई अब बात करने के लिए हमारे पास कुछ है नहीं। लेकिन जिस तरह से टीम इंडिया ने मायूसी वाला खेल दिखाया है, कई सवाल उठे हैं। और इस वक्त मैं जहां आपसे बात कर रहा हूं, मेरे पीछे ज़्यादा दूर नहीं है टीम इंडिया का होटल, और कल शाम में मैं, मैं भी गया था वहां पर देखने के लिए क्या टीम इंडिया के खिलाड़ी बाहर आएंगे, कोई भी खिलाड़ी बाहर नहीं आया। आज दिन में भी कई काफ़ी देर तक मैंने वहां पर वक्त बिताया, लेकिन एक भी टीम इंडिया का खिलाड़ी नहीं दिखा। मुझे कई लोगों ने बताया कि जो टीम के खिलाड़ी हैं बेहद मायूस हैं, शांत होकर सभी कोई अपने अपने रूम में बैठे हुए थे। बहुत ज़्यादा वक्त एक तरह से देखा जाए New Zealand यूँ तो है बहुत ही खूबसूरत जगह, आप घूम सकते हो, टीम इंडिया के पास टाइम भी था कि वो अलग जगह जाए, लेकिन जिस तरह से टीम हारी है, क्या टीम कहाँ जाएगी घूमने के लिए। बहरहाल बात करेंगे सवालों की, इस, इस दौरे से क्या खोया क्या पाया। तो देखिए, पाया तो कुछ नहीं पाया, अगर आप खोने की बात करें तो हर कुछ आपने खोया। मुझे लगता है ये एक ऐसी सीरीज़ है, पिछले पंद्रह सालों बीस सालों में आप देखें विदेशी दौरों पर, ऐसा नहीं कि कोहली की टीम हारी है इतनी बुरी तरह से, इंडियन टीम हारी है विदेश में, लेकिन जब भी हारती थी तो कुछ ना कुछ एक आपके पास रहता था कि भाई चलो हार तो गए, लेकिन इस, इस बार तेज़ गेंदबाजों ने अच्छा खेल दिखा। जैसे जसप्रीत बुमराह 2018 में साउथ अफ्रीका की सीरीज़ में आप दो एक से हारे, लेकिन जसप्रीत बुमराह बहुत अच्छे गेंदबाज बनकर उभरे, अजिंक्य रहाणे ने एक अच्छी पारी खेली थी, टेस्ट मैच आप जीते थे। इंग्लैंड दौरे पर भी 2018 में आप सीरीज हार गए थे, लेकिन विराट कोहली ने एकदम चमत्कारिक खेल दिखाया था, ज़बरदस्त रन बनाए थे, हाईलाइट रही थी। आप, आप उससे पहले अगर आप देखा जाए 1999 का ऑस्ट्रेलिया दौरे की बात करें, तीन शून्य से भारत हारा था, लेकिन वहां पर आपको वीवीएस लक्ष्मण जैसा बल्लेबाज मिला था भविष्य के लिए। लक्ष्मण ने क्या शानदार पारी खेली थी ब्रेट ली और ग्लेन मैकग्रा जैसे गेंदबाजों के खिलाफ। तो एक तरह से देखा जाए खराब से खराब दौरे पर भी उन्नीस सौ छियानवे के साउथ अफ्रीका दौरे की बात करें, वहां पर टीम इंडिया जो है बहुत ख़राब खेली थी, लेकिन आपको राहुल द्रविड़ जैसा बल्लेबाज मिला था। आप इंग्लैंड दौरे की बात करें पहले की, वहां पर भी आपको हर बार बल्लेबाज छाए रहते, लेकिन इस दौरे पर कुछ भी आपको नहीं मिला। आप अंदाज़ा लगाइए कि मयंक अग्रवाल जैसा बल्लेबाज जो इस दौरे का भारत का हाईएस्ट रन गेटर रहा, मतलब आप सोच लीजिए वो मयंक अग्रवाल जो दूसरे टेस्ट मैच की दोनों पारियों में फ्लॉप रहा, उसके बावजूद भी वो भारत के लिए सबसे ज़्यादा रन बनाने वाला बल्लेबाज रहा। यानी ये बयां करता है, ये आंकड़ा, ये आंकड़े बयां करते हैं कि भारत की बल्लेबाजी कितनी ख़राब रही है। तो आपके पास एक तरह से देखा जाए बात करने के लिए कुछ भी नहीं है, आपको पास सिर्फ आलोचना करने के लिए चीज़। आप पृथ्वी शॉ की आलोचना करेंगे कि पृथ्वी शॉ की सहवाग से तुलना हो रही थी, लेकिन हमने देखा कि सहवाग और उनमें बहुत फ़र्क है, बहुत फ़र्क है। और अगर अपनी तकनीकी खामियों को उन्होंने जल्द दूर नहीं किया तो उनके लिए कंपटीशन बहुत बहुत मुश्किल से उन्हें मौका मिला था। इस इस दौरे पे रोहित शर्मा नहीं थे, इस दौरे पर के एल राहुल नहीं थे। और जब राहुल की बात कर रहे हैं तो टीम इंडिया को ये बात बहुत चुभेगी कि उस के एल राहुल को हमने टीम में नहीं जगह दी, जो व्हाइट बॉल क्रिकेट में टी ट्वेंटी सीरीज या वनडे सीरीज में ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहे थे। क्या राहुल इतने भी लायक नहीं थे कि उनको टीम में रखा जा सकता था? आपके लिए विकेट कीपर की भी भूमिका निभा सकते थे, ओपन भी कर सकते थे, मिडिल ऑर्डर में भी खेल सकते थे। तो ये राहुल का जो सवाल है टीम इंडिया को बहुत कचोटेगा। टीम इंडिया के लिए विकेट कीपर का भी सवाल होगा और ऋषभ पंत तमाम कम आ, का सफलता के बावजूद उन पर सवाल उठेंगे कि क्या ऋषभ पंत भारत का भविष्य हैं या अभी उनको एक दो साल फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेलनी होगी। एक चीज़ मुझे लगता है कि अगर एक चीज़ पूरे दौरे पर भारतीय टीम ने पाया तो आईना पाया। जी हाँ, इस टीम को आईने की ज़रूरत थी। ये टीम जो है एक बबल में जी रही थी और कप्तान कोहली ने पहले टेस्ट मैच में हार के बाद उन्होंने कहा कि उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता है बाहर में क्या शोर मचता है, मैं, आप, विक्रांत, कोई भी हो, कोई भी पत्रकार हो, क्या बातें करते हैं उनको फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन हकीकत यह है कि इस टीम को फ़र्क पड़ता है। ये टीम के हर खिलाड़ी जो है अखबार भी पढ़ते हैं, इस टीम के खिलाड़ी आ, हमारे सारे कार्यक्रम को भी देखते हैं, सारे चैनल्स देखते हैं। आलोचना से ये टीम बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है। अच्छी बात है विराट कोहली ने, लेकिन दूसरे टेस्ट मैच में उन्होंने अपना पूरा रुख बदला, आक्रामक नहीं थे, विनम्र थे, एक उनकी विनम्रता उन्होंने अपनी गलती मानी। और कहीं ना कहीं जो जिस आईने की बात कर रहे हैं, ये आईना जो है मीडिया को दिखाने की ज़रूरत नहीं थी, हमें और आपको दिखाने की ज़रूरत नहीं, ये काम रवि शास्त्री का है। अनिल कुंबले ने अपने रेजिग्नेशन लेटर में कहा था कि मैं वो भूमिका निभा रहा था और कहीं ना कहीं ये सोचने का वक्त आ गया कि कोच क्या कर रहे हैं। खिलाड़ियों की तो आप आलोचना कर लेते हैं खिलाड़ी, लेकिन कोच क्या कर रहा है? अगर आप ये कोच रहते हुए, इतना अनुभवी कोच रहते हुए, आप देखिए न्यूजीलैंड ने किस तरह की प्लानिंग की, किस तरह की तैयारी की और किस तरह से भारत को परास्त किया। भारतीय भारतीय कोच क्या कर रहा था, भारतीय टीम मैनेजमेंट क्या कर रहा था, सवाल उठेंगे। अगर संजय बांगर को सजा मिली वर्ल्ड कप में तो बाकी लोगों का क्या, बाकी लोग जो बच गए उनका क्या? ठीक है, बहुत जल्दबाजी होगी, अभी फैसले नहीं लेंगे, लेकिन सवाल तो उठेंगे। और मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये जो भारतीय टीम को आईना दिखाया गया, भारतीय टीम सोचती थी कि हम अलग हैं, ये टीम जो है विदेश में इसके लिए कंडीशन फ़र्क नहीं पड़ता है, कहीं भी जाएंगे जीतेंगे, नंबर वन रैंकिंग है हमारे पास, तेज़ गेंदबाजों की फौज है। लेकिन सीरीज़ खत्म होते ही विराट कोहली ने मान लिया कि अब जो तेज़ गेंदबाज जो हैं उनके पास वैसे नहीं, नए गेंदबाजों पर वो ज़रूरत है। एक उन्होंने हिंट दिया है कि नए गेंदबाज रफ्तार वाले, हो सकता है नवदीप सैनी हो, उमेश यादव के लिए मुझे लग रहा है कि मुश्किलें बढ़ेंगी, ऑस्ट्रेलिया दौरे पे तो जाएंगे लेकिन उनके लिए मुश्किलें बढ़ेंगी। तो कुल मिलाकर जो टीम इंडिया का लग रहा था कि तेज़ गेंदबाजी का आक्रमण इतना धाकड़ है, विकेट लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन देखिए क्या हुआ, 40 विकेट थे चार पारियों में, टीम इंडिया के गेंदबाजों ने मिलकर सिर्फ 23 विकेट लिया और 23 विकेट में तो 5 विकेट स्पिनर को गए, तो 18 विकेट अगर आप देखा जाए कुल मिलाकर जो है 18 विकेट मिले तेज गेंदबाजों को। तो ये दिखाता है कि आपकी तेज गेंदबाजी की चौकड़ी में भी उतना दम नहीं था जितनी हम सोच रहे थे।
तो और मुझे लगता है ये आईना, ये झकझोर देने वाली बात ज़रूरी थी इस टीम को जो बबल से बाहर करने वाली, कि भाई आप भी वैसी ही टीम हो, जैसे ऑस्ट्रेलिया की टीम है, जैसे इंग्लैंड की टीम है, जैसे न्यूजीलैंड की टीम है, वैसी भारत की टीम है। इन चारों टीमों में देखा जाए टेस्ट टीम में, ये जब भी अपने घर पर रहते हैं इनको हराना मुश्किल होता है, विदेश में जाते हैं स्ट्रगल करते हैं। तो ये भारतीय टीम जो है आम टीम जैसी ही है। और ये कहना कि ये भारतीय क्रिकेट की महानतम टीमों में से एक है, जैसा रवि शास्त्री दावा करते हैं, उसकी पोल खुल गई है। दरअसल इस दौरे ने मौका दिया है, उन आलोचकों को मौका दिया है जो इंतजार कर रहे थे कि हम देखें न्यूजीलैंड में क्या होगा, बॉल सीम होगी, स्विंग होगी, तब क्या होगा। और वही हुआ जिसका सबसे ज़्यादा डर था। लग रहा था कि ये टीम एक्सपोज होगी, वैसे कंडीशंस में एक्सपोज हुई ये टीम। तो मतलब मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये सवाल जो है टीम इंडिया को परेशान करेंगे। और विराट कोहली, चूंकि विराट कोहली की एक बहुत अच्छी चीज़ है कि वो बल्लेबाज के तौर पर वापसी करते हैं, कप्तान के तौर पर भी वो वापसी करना चाहिए। और ऑस्ट्रेलिया सात महीने बाद भले दौरा है, लेकिन तैयारी आज से ही शुरू होनी चाहिए।